Hello everyone, welcome back to Topper Brains. आज हम लोग चैप्टर थर्टीन Flying Slippers का क्वेश्चन आंसर्स करेंगे, जिसमें आपको थिंक एंड आंसर और वेलवेट आंसर भी पूरा मिल जाएगा। तो आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, प्ले करके देखना है, ऑडियो भी सुनना है, क्योंकि मैं क्वेश्चन आंसर को हिंदी में समझाता भी हूँ। तो प्लीज़ ऐसा मत कीजिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसा ही करते हैं, सिर्फ स्किप कर करके आंसर को कॉपी करते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी मत करो, आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, एग्ज़ाम में भूल गए तो बस गया। अगर मेरा समझाया हुआ अगर आप सुनोगे तो एग्ज़ाम में भूल भी गए तो खुद से लिख पाओगे, ठीक है। तो ऐसा हैबिट डालो कि आप समझ करके क्वेश्चन आंसर को रखो, ठीक है, सिर्फ लर्न करके रटने से नहीं होगा। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं एमसीक्यू से। What was Tanka doing when the merchant entered? जब मर्चेंट आया, व्यवसायी आया, तो टंका जो कॉबलर था वो क्या कर रहा था? तो वो मेंडिंग अ शू, एक शू को रिपेयर कर रहा था, ठीक है। What did the merchant promise to offer Tanka for making flying slippers? तो वो मर्चेंट जो है क्या वादा करता है, क्या ऑफर देने का वादा करता है टंका को अगर वो Flying Slippers बना देता है? बैग ऑफ गोल्ड कॉइन्स देने का वादा करता है अगर उसको वो Flying Slippers बना के देता है तो। What did Tanka offer Amna? Amna को टंका जो है वो क्या ऑफर करता है? A pair of flying slippers. Amna कौन है आपको याद होगा, आप अगर मिस कर दिए हैं तो चैप्टर का एक्सप्लेनेशन जरूर देखिए, डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा और प्लेलिस्ट में भी आपको मिलेगा। तो एक्सप्लेनेशन बिल्कुल मिस, मिस मत करना और क्वेश्चन आंसर का भी एक्सप्लेनेशन मिस मत करना, सबको सुन करके अच्छे से लेना। What do you, what, what would Amna do with the flying slippers? Amna क्या करने वाली थी Flying Slippers से? Fly like a bird. तो आमना कौन है? आमना जो है वो थर्ड सीन में आती है, एक छोटी बच्ची है, प्यारी बच्ची है, जो अपने माँ के लिए सॉल्ट खरीदने के लिए गांव के दुकान में जाती है और उसी समय टंका जो कॉबलर है अपने गेट से उसको बुलाता है अपने पास और उसको पूछता है कि अगर मैं तुमको Flying Slippers दूं तो तुम क्या करोगी? तो वो बच्ची काफ़ी खुश हो जाती है, झूमने लगती है, है ना, और वो सोचती है कि मैं चिड़िया की तरह आसमान में उड़ूंगी और इन्जॉय करूँगी। चलो हम लोग क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करते हैं Flying Slippers का। तो चैनल पे नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको सब कुछ मिलता है और आगे भी मिलता रहेगा। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और स्किप मत कीजिए वीडियो को, स्किप करोगे तो आपको समझ में कुछ नहीं आएगा। चलो पहला क्वेश्चन लेते हैं। Why did people come to visit Tanka? Tanka के पास वो लोग जो आ रहे थे, कभी मर्चेंट आए, कभी किंग आए, है ना, क्यों आ रहे थे? People come to visit Tanka to get a pair of flying slippers. तो उसके पास से एक जोड़ी Flying Slippers, उड़, उड़ने वाला चप्पल पाने के लिए सब कोई उसके घर आ रहे थे।
Why did the king want the flying slippers? तो राजा जो था, जो दूसरे सीन में आया था, वो क्यों आया था और क्यों Flying Slippers को वो चाहता था, क्यों Flying Slippers उसको चाहिए था राजा को? The king wanted the flying slippers to surprise his enemies and destroy them. तो किंग जो है Flying Slippers इसलिए चाहता था ताकि वो हवा में उड़ सके और उड़ करके अपने एनिमीज़ को, अपने दुश्मनों को वो सरप्राइज कर सके, चकमा दे सके, धोखा दे सके और उनको बर्बाद कर सके। And also wanted to become the powerful man on the earth, और अपने दुश्मनों को हरा करके वो इस अर्थ का, इस धरती का, इस पृथ्वी का सबसे पावरफुल मैन बनना चाहता था। इसलिए, इसीलिए वो Flying Slippers लेने के लिए, बनवाने के लिए वो टंका द कॉबलर के पास पहुंचा था। Why did the merchant want the flying slippers? Merchant क्यों Flying Slippers चाहता था, मर्चेंट को क्यों चाहिए था, वो जो व्यवसायी आया था पहला सीन में। The merchant wanted the flying slippers to gather riches from the far corners of the earth. तो वो मर्चेंट जो व्यवसायी था, जो हम लोग सीन वन में पढ़े थे, वो आया था सारे रिचेज को कलेक्ट करने के लिए। वो Flying Slippers इसलिए चाहता था कि वो हवा में उड़े और दुनिया के सारे कॉर्नर तक पहुंचे और बहुत सारा धन जमा करे, बहुत सारा पैसा, बहुत सारा संपत्ति जमा करे। रिचेज का मतलब क्या होता है? धन, संपदा, सब कुछ, पैसा है ना, riches. How did the king respond when Tanka refused to fulfil his demand? How did the king respond? King ने कैसा रिस्पॉन्स किया था जब टंका ने रिफ्यूज़ कर दिया उसके डिमांड को पूरा करने के लिए? किंग का क्या डिमांड था? किंग का ये डिमांड था कि मुझे एक दो दिन में या कल मुझे एक Flying Slippers बना के दो। तो टंका जो कॉबलर था वो उसने रिफ्यूज़ कर दिया, मना कर दिया। तो राजा का क्या रिस्पॉन्स था उस समय? राजा तो पूरा गुस्सा गया था, आप लोगों को पता ही है। The king became very angry and drawn his sword, और अपना स्वॉर्ड, अपना तलवार को निकाल लिया था, drawn his sword and moved forward as if to strike Tanka, और वो आगे बढ़ गया था टंका को जैसे मार ही डालेंगे। When Tanka refused to fulfil his demand, जब टंका ने उसके डिमांड को फुलफिल करने से मना किया था। इसके बाद ए थ्री है। ए थ्री में हम लोग एक्सट्रैक्ट पढ़ेंगे जो जो इस स्टोरी से लिया गया है और उसमें पूछा गया क्वेश्चन को आंसर करेंगे। Just make me a pair of flying slippers and your days of suffering will be over. तो जिस बच्चे ने लाइन बाय लाइन पढ़ा है, वीडियो को मेरा देखा है लाइन बाय लाइन बिना स्किप किए, उसको ये समझ में आ गया होगा कि ये जो लाइन्स है ये किसने कहा है और किससे कहा है। तुम्हारा सफरिंग का दिन खत्म हो जाएगा, तुम्हारा दुख भरा दिन खत्म हो जाएगा, ये बात किसने कहा था और किससे कहा था। इस तरह के क्वेश्चन में सबसे पहले यही आइडेंटिफाई करना कि who is the speaker here and who is the listener here. Okay, Who said this and to whom, ये जो लाइन से ये किसने कहा था और किसको कहा था? तो यहाँ पे कहने वाला व्यक्ति कौन है? मर्चेंट है, ठीक है, जो व्यवसायी था वो कहा था, किसको कह रहा था? वो टंका कॉबलर जो था उसको कह रहा था। कॉबलर को ये बातें कही गई हैं मर्चेंट के द्वारा। वो जो मर्चेंट व्यवसायी आया था उसने कहा था टंका को कि तुम मुझे फ्लाइंग स्लीपर्स बना के दोगे तो तुम्हारा सफरिंग्स, तुम्हारा दुख दर्द जो लाइफ का है, कष्ट है जो, वो ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि मैं तुम्हें बहुत सारा सोना चांदी सब देने वाला हूँ। How would the listeners days of suffering be offered over? तो लिसनर का दुख भरा दिन, सफरिंग का दिन कैसे ख़त्म हो जाएगा? लिसनर कौन है यहाँ पे? मैंने अभी जस्ट बताया। कौन सुनने वाला है यहाँ पे? ये जो ऊपर का लाइन है ये सुन कौन रहा था? ये टंका सुन रहा था। तो टंका का जो लाइफ है वो कैसे चेंज हो जाएगा? टंका का जो दुख भरा लाइफ है वो कैसे ठीक हो जाएगा? If Tanka would make a pair of flying slippers, अगर टंका एक उड़ने वाला चप्पल, एक जोड़ा चप्पल मर्चेंट के लिए बना देता है, for the merchant, he would get bags of gold coins, तो वो बैग्स ऑफ गोल्ड कॉइन पाएगा, गोल्ड कॉइन का बैग पाएगा। कहाँ से? मर्चेंट के पास से। And his sufferings would get over. और गोल्ड कॉइन जब पा जाएगा, बैग ही बैग, बैग सब बैग में भरा हुआ गोल्ड पा जाएगा, तो उसका तो दुख दर्द सब खत्म ही हो जाएगा ना। चलो समझ में आ गया होगा आई होप। नहीं आया तो कमेंट ज़रूर करना और अपना रिस्पॉन्स भी कमेंट में देना कि कैसा लगा वीडियो, कैसा लग रहा है Longman new images class 4 का वीडियो आप लोगों को, ठीक है। और आपने सब्सक्राइब किया है कि नहीं किया है, कैसा लग रहा है, दोस्तों को आपने शेयर किया है कि नहीं, ठीक है, आपके दोस्तों को कैसा लग रहा है ये चैनल ज़रूर बताना। What was the listener's response to the speaker? Listener का रिस्पॉन्स क्या रहा स्पीकर के लिए? लिसनर कौन है? टंका, वो जो मोची है, वो जो कॉबलर है, वो लिसनर है, यहाँ बातें सुन रहा है वो, और बातें कौन कह रहा है? मर्चेंट कह रहा है। The listener Tanka refused his offer by saying that the flying slippers are not for him. तो लिसनर का क्या रिस्पॉन्स था? जब मर्चेंट ने आकर के लिसनर को, मतलब टंका को कहा कि तुम मुझे फ्लाइंग स्लीपर बना के दो, मैं तुम्हें तुम्हारा जो दुख भरा दिन है, कष्ट भरा दिन है, वो दूर कर दूंगा सोना चांदी दे करके। तो टंका का क्या रिस्पॉन्स था, लिसनर का क्या रिस्पॉन्स था, याद है आपको? टंका कहा था कि ये फ्लाइंग स्लीपर जो है ये आपके लिए नहीं है, है ना। The listener Tanka refused his offer by saying that the flying slippers are not for him. Second जो ये है लाइंस लिया गया है, एक्सट्रैक्ट लिया गया बुक से, वो हम लोग पढ़ेंगे और जानेंगे कि ये किसने कहा था और किससे कहा था। यू इग्नोरेंट फूल, ये गुस्सा वाला लाइन है, याद है आपको किसने कहा था? Of course I must have flying slippers.
हाँ बिल्कुल मेरे पास उड़ने वाला चप्पल होना ही चाहिए। किसने कहा था? ये राजा ने कहा था गुस्सा होकर के टंका को कि तुम बुद्धू कहीं के, बेवकूफ़ कहीं के, मेरे पास तो Flying Slippers होने ही चाहिए। Who said this and to whom? ये किसने कहा था और किससे कहा था? The king said this to Tanka the cobbler. Why was speaker angry? यहाँ पे स्पीकर एंग्री क्यों है? स्पीकर कौन है? बोलने वाला कौन है? किंग है ना। किंग यहाँ पे गुस्सा क्यों है? The king, the speaker king was angry because Tanka refuse to make a pair of flying slippers for the king. Speaker इसलिए गुस्सा है क्योंकि टंका ने मना कर दिया किंग के लिए एक जोड़ी Flying Slippers बनाने से, है ना। What was the listener's response to this? तो लिसनर का रेस्पॉन्स क्या था इस लाइन को सुनने के बाद? You ignorant फूल, जब राजा उस पर गुस्सा किए तो लिसनर जो टंका था उसका रेस्पॉन्स क्या था? तो उसका रेस्पॉन्स है ये, the listener Tanka refused to make the flying slippers for the king by saying that the flying slippers are not for him. तो जब वो लाइन जो बोला गया राजा के द्वारा कि you ignorant fool, of course I must have flying slippers, मेरे पास Flying Slippers होने ही चाहिए, तो इसका रेस्पॉन्स में उसने क्या कहा था? टंका ने कहा था कि टंका जो है वो रिफ्यूज़ कर दिया था कि ये जो Flying Slippers है ये आपके लिए नहीं है। इसके बाद है think and answer. Think and answer आप खुद से भी लिख सकते हैं, अपने आप से थिंक कर सकते हैं और लिख सकते हैं, ठीक है। इसमें ज़रूरी नहीं है कि मैंने जो लिखवाया वो कॉपी कर लें, ठीक है। आपका क्या सोच कहता है, आपको मन में क्या लगता है वो लिखना होता है। क्वेश्चन देखो, if you were offered the flying slippers what would you do? अगर आपको Flying Slippers मिल जाए कहीं से, या कोई देने के लिए रेडी हो जाए, या टंका ही देने के लिए रेडी हो जाए आपको, तो आप क्या करोगे? तो सोचो आप क्या करोगे। आपको जो मन है वो लिखो, आपको क्या करने का मन है, इसमें कुछ भी गलत नहीं हो सकता। तो मैं, मेरा जो मन है वो मैं लिखा हूँ, आपको चाहिए तो आप कॉपी कर सकते हो, लेकिन ये कंपलसरी नहीं है कि आप मेरा कॉपी करो, आप खुद से भी लिख सकते हो। आपको जो इच्छा है वो उस, उस फ्लाइंग स्लीपर को कैसे आप यूज़ करोगे आप वो लिखोगे यहाँ पे। If I would be offered the flying slippers, अगर मुझे वो फ्लाइंग स्लीपर का ऑफर मिलता है, I would use it to fly with the birds, मैं बर्ड्स के साथ फ्लाई करूँगा, and help the people who are in danger, और मैं उन लोगों की मदद करूँगा जो डेंजर में होंगे। जिस तरह से हम लोग देखे थे पहले सीरियल आता था शक्तिमान, फिर और भी सारे बहुत सारे सुपर हीरोज़ होते थे, स्पाइडरमैन, है ना, वो लोग हवा में उड़ते हैं और उड़ करके लोग जो डेंजर में होते हैं मुसीबतों से उनको बचाते हैं, है ना। तो मैं भी अगर मुझे अगर Flying Slippers मिल जाए या ऐसे शक्ति मिल जाए तो मैं भी उन लोगों की मदद करूँगा जो लोग डेंजर में हैं, जो लोग नीड में हैं, जिनको ज़रूरत है मदद का। तो मैं उड़ करके जाऊँगा एकदम कम समय में और उन लोगों का मदद करूँगा। तो आपको कैसा लगता है आप ज़रूर यहाँ पे मेंशन कीजिए, कमेंट भी कीजिए, कमेंट में भी लिखिए कि Flying Slippers अगर आपको मिल जाए तो आप क्या करें।
है ना। आप आंसर में भी वैसा ऐड कर सकते हैं, आपको जो इच्छा वही लिख सकते हैं। Question number two, do you think, क्या आपको लगता है Tanka would have made the slippers for the two men if they had been less greedy. यहाँ पे डिस्कस करने के लिए कहा गया है कि यहाँ पे बोल रहा है कि टंक, क्या आपको लगता है कि टंका जो है वो जो मोची है कॉबलर, वो उन दोनों आदमी के लिए, मर्चेंट और किंग के लिए वो जूत चप्पल जो है वो बना देता अगर वो लोग कम लालची होते, अगर वो लालची नहीं होते, ऐसा लाल, लालच वाला बात नहीं करते, तो क्या टंका वो बना देता उन लोगों के लिए? तो मुझे लगता है क्या, यस, मुझे लगता है हाँ, टंका ज़रूर बना देता। Yes, I think Tanka would have made the slippers for the two men if they had been less greedy. अगर वो लोग कम लालची होते या लालची नहीं होते तो ज़रूर टंका उनके लिए हेल्प करते, टंका ज़रूर बना देता। Tanka did not wanted the slippers to be misused by anyone. Tanka बिल्कुल भी नहीं चाहता था कि उसका स्लीपर्स जो है, फ्लाइंग स्लीपर जो है वो मिसयूज़ हो। मिसयूज़ हो मतलब गलत काम में कोई यूज़ करे, है ना। जैसे पहला मर्चेंट जो है वो भी बोल रहा था कि मैं पूरा धन संपदा इकट्ठा करूँगा, पैसा कमाऊँगा, ये करूँगा, इतना पैसा है फिर भी, तो वो भी लालच दिखाया, मिसयूज़ करने के बारे में बात किया। राजा भी वैसे ही मिसयूज़ करने का बात किया कि मैं अपने एनिमीज़ को धोखा दूँगा, उनको छुप करके सरप्राइज़ करूँगा और उनको मैं बर्बाद कर दूँगा, डिस्ट्रॉय कर दूँगा और मैं अर्थ का जो है वो सबसे पावरफुल मैन बन जाऊँगा। तो वो भी एक लालच दिखाया है ना, मिसयूज़ करके। तो इसीलिए टंका ने उन दोनों को नहीं दिया, ठीक है। अब आता है वेलवेट क्वेश्चन। तो वेलवेट क्वेश्चन पढ़ते हैं। Tanka refuse to make flying slippers for he knew they would be misused. Tanka refuse to make flying slippers. Tanka ने मना कर दिया फ्लाइंग स्लीपर बनाने से जब उसको ऐसा लगा, जब वो जानता था कि उसका चप्पल जो है, उसका फ्लाइंग चप्पल, फ्लाइंग जो स्लीपर है वो मिसयूज़ होने वाला है, गलत यूज़ होने वाला है। Discuss in class why it is important to take a stand against something wrong. तो क्लास में डिस्कस करो कि जब भी कुछ गलत हो या होने वाला हो तो उस समय में एक स्टैंड क्यों लेना चाहिए, उस समय में उसका विरोध में क्यों खड़ा होना चाहिए। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जनरल क्वेश्चन है, हम लोग इसको देखते हैं। The merchant wanted the slippers to gather more riches and the king wanted it to surprise his enemies and destroy them. Merchant slipper को चाहता था ताकि वो बहुत सारा पैसा कमाए, बहुत सारा रिचेज जमा करे, धन संपदा, और किंग उसको इसलिए चाहता था ताकि वो अपने एनिमीज़ को मार सके, सरप्राइज करके डिस्ट्रॉय कर सके, है ना। Both of them would misuse it, दोनों ही उसको मिसयूज़ करने वाले थे। And Tanka did did the right thing, Tanka did the right thing by refusing to make the slippers for them. और टंका ने सही किया बिल्कुल, उन लोगों को रेफ्यूज़ करके, मना करके, स्लीपर बनाने से मना कर दिया था वो, इसे वो सही किया। It is very important to take a stand against something wrong like Tanka. तो ये बहुत ज़रूरी है कि एक स्टैंड लेना, अपना एक स्टैंड लेना कि जब भी कोई गलत हो तो उस समय में हम लोग को खड़ा होना चाहिए टंका की तरह।
To have a society free of bad elements, ताकि हम लोगों का समाज जो है वो बैड एलिमेंट से दूर रहे, गलत लोगों से, गलत कार्यों से हमारा सोसाइटी जो है वो फ्री रहे। तो ये चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है। कैसा लगा आप लोगों को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है, और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि सबको हेल्प हो पाए। Thanks for watching, have a nice day.